कि यहां पर दिया वाई कि x equal to x, y, z आपको एक set में 3 element है, b set में 2 element है, finding the number of relation from a to b, ठीक है, a to b हमने यह concept होगत, अच्छी तरीक है, एक example भी solve गया, इसकी theory भी complete सीखिए, अब इसके ओपर जो second question वो कर रहे है, ठीक है, तो देखिएगा कि क्या है, solution में देखिएगा, एक तो आपको a set given है, x, y, z और आपको एक b set दिया वाई है, वो आपको 1, 2 given है, यहां दे clear है, अब आपको बताने है भी number of elements कितने होगे, तो पहले हम इसका देखिए, partition product देखते हैं, partition, तो यहां से देखो, x कितने को तीर मारेगा, x यहां पर 1 को, फिर यहां पर 2 को, ठीक ह है, 1 को, फिर x किसको मारेगा, 2 को भी 3 मारेगा, फिर आपका y है, वो 1 को भी 3 मारेगा, 2 को भी मारेगा, क्योंकि यह बोला कि x मान रहा है, तो मैं भी मारूंगा, सही है, और यहां पर z है, z 1 को भी मारेगा, z 2 को भी मारेगा, तो यहां से number of element in partition product कितने होगे, a cross b, equal to कितन होगे, 6, ठीक है, 6 element होगे, अब यहां पर इसके number of subsets कितने आएंगे, of partition product के, तो यहां से देखेगा, कि क्या, कि number of, numbers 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 of, subsets, number of, subsets in, in a cross b, तो a cross b में कितना हैगा, 2, 2 की पावर यहां पर, जो जितने, इतने, इसकी cardinalty होती है, a cross b की, तो 2, 2 की पावर यहां पर, cardinalty 6 है, तो यह देख लो, कितना हैगा, 64, तो 64 आगया, और यहां से 64 आते ही, 100, तो यहां से क्या हैगा, number of, relation, from a to b, कितना होंगे, वो 64, same आएंगे, ठीक है, क्यूं आएंगे, क्यूंकि, जो relation होता, वो subsets of, क्या होता है, partition product होता है, इसलिए,